Hello everyone, आज की इस Hindi to English Translation वीडियो में हमारा सेंटेंस है लड़के नदी में तैर रहे थे तो चलिए हम इस सेंटेंस को इंगलिस में ट्रांसलेट करते हैं अंत में है रहे थे यदि सेंटेंस के अंत में क्रियाक साथ रहा था रही थी रहे थे आता है इस तरह का सेंटेंस ट्रांसलेट होता है पास्ट कंटिन्वस्टेंस के नियम से ये अफर्मेटिव है पास्ट कंटिन्वस्टेंस के अफर्मेटिव को इंगलिस में ट्रांसलेट करने का इस्ट्रक्चर पहले सबजेक्ट, सबजेक्ट लड़के हैं लड़का को इंगलिस में वाई कहते हैं लड़के यानि प्लूरल में वाईज पहले दो लगाएंगे दो वाईज उसके बाद हेल्पिंग वर्प प्लूरल के लिए वर्प उसके बाद वर्प का आएंजी फॉर्म वर्बे तैर रहे थे तैरना को इंगलिस में स्विम कहते हैं swim का ing form swimming उसके माद हम लिखेंगे जो भी other words होते हैं इसमें नदी में है यानि in the river The boys were swimming in the river लड़के नदी में तैर रहे थे की इंगलिस है The boys were swimming in the river लड़के नदी में नहीं तैर रहे थे की इंगलिस है The boys were not swimming in the river क्या लड़के नदी में तैर रहे थे इसकी इंगलिस है लड़के नदी में क्यों तैर रहे थे इसकी इंगलिस है तो दोश्टो पास्ट कांटिनुए स्टेंस के और भी सेंटेंस का English Translation वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेइलिस्ट मिल जाएगा क्लिक करके आप ऐसे डेरो हिंदी टू इंग्लिस ट्रांसलेशन विडियो देख सकते हैं थाइंक्स फार वाचिंग